Gharelu upay में आपका स्वागत है और आज मैं आपसे दिल के मरीजों के बारे में बात करने वाला हूँ। जी हाँ, ठंड का मौसम आ गया है, इसमें दिल के मरीजों को भी कुछ खास सावधानियां बरतनी चाहिए। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। सर्दी का मौसम दमा के मरीजों के लिए तो तकलीफदेह होता ही है, लेकिन हृदय रोगियों को भी इस मौसम में काफ़ी सावधानियां बरतने की आवश्यकता होती है। दरअसल सर्दियों में रक्तवाहिनियां सिकुड़ जाती हैं, जिसका असर हृदय को खून पहुंचाने वाली धमनियों पर पड़ता है। इसलिए इस मौसम में हृदय रोगियों को heart attack आने का खतरा बढ़ जाता है। तो आज आपको मैं ऐसे ही कुछ खास टिप्स बताने वाला हूं जिसको अपना कर आप सर्दियों में heart attack या हृदय की बीमारियों में कुछ बहुत ही राहत पा सकते हैं। पहला जो मैं आपको सावधानी बताने वाला हूं उसमें है, इससे बचने के लिए, heart attack से बचने के लिए ज़्यादा ठंडे माहौल में जाने से बचें। यदि ठंड में बाहर निकलें तो अच्छी तरह से ऊनी वस्त्र पहनकर और सिर में टोपी आदि लगाकर निकले ताकि शरीर में गर्माहट बनी रहे और रक्तवाहिनियों में सिकुड़न न हो। अधिक वसायुक्त चीज़ें खाना और सिगरेट, शराब आदि का सेवन बिल्कुल ना करें। इससे रक्तवाहिनियां सक्रिय हो जाती हैं और हृदय तक सही रक्त संचार में समस्या आती है। इसके अलावा दबाव भी बन सकता है। जो तीसरा मैं आपके लिए सावधानी बताने वाला हूँ उसमें है, सुबह शाम तीन चार किलोमीटर सैर जरूर करें। इसके फायदे हैं, न केवल रक्त संचार बेहतर होता है बल्कि शरीर में गर्माहट बनी रहती है और वसा का जमाव भी नहीं होता है जो खतरनाक साबित होता है। जो चौथा है वो नमक का सेवन कम करें। मक्खन व घी का प्रयोग भी सीमित मात्रा में करें। ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखना और वसा के जमाव का रोकना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। पांचवी सावधानी जो है, तनाव लेने से बचें। गुनगुनी धूप का आनंद लें, लेकिन सिर को अधिक तपने ना दें। अधिक ठंड बढ़ने पर ताप कै अधिक ठंड बढ़ने पर ताप सेकें, मतलब आप आग जलाकर उसे सेकें, लेकिन ऐसा ना हो कि आप आग जलाकर बहुत करीब से, थोड़ा सा दूर से सेकें, ताकि अचानक ठंड ठंडी आपकी शरीर अचानक आपको गर्माहट मिलेगी तो इससे भी आपको दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप भी जान गए होंगे कि सर्दियों में दिल के मरीजों को कैसे अपने कैसे अपने शरीर पे कैसा ध्यान रखना चाहिए और कैसी सावधानियां रखनी चाहिए जिससे उनको दिल के दौरे ना आए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट जानकारी वाली वीडियो मिलते रहें। वीडियो के ऊपर जो एक चैनल का लोगो दिख रहा है उस पर चाहे क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले सकते हैं या फिर वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उस पर भी आप क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।